यदि आप लॉ पढ़ना चाहते हैं तो कहीं और क्यों जाना, हमारे ऐप को डाउनलोड करें और लॉ पढ़ें।
नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि। jammu kashmir में एक विषय इस समय बहुत ज़्यादा फैला हुआ है और मैं देख रहा था कि एक कम्युनिस्ट या मैं कहूँ कि ऐसा एक न्यूज़ पोर्टल जो एंटी स्टैब्लिशमेंट अपने आप को कहता है कि हम एंटी स्टैब्लिशमेंट काम करते हैं, उसने एक बड़ी स्टोरी कल की। उनका कहना है कि jammu kashmir में रहने वाली एक बड़ी आबादी स्टेटलेस हो गई है। स्टेटलेस से मतलब यहाँ स्टेट राज्य को नहीं, स्टेट इंटरनेशनल भाषा में एक कंट्री को कहते हैं। एक बड़ी आबादी है jammu kashmir में जो स्टेटलेस हो गई है। उन्होंने बहुत सारे इलस्ट्रेशंस उसमें दिए हैं और उन इलस्ट्रेशंस में उन्होंने कहा कि एक बड़ी आबादी 400, 500, 700 या ऐसी भी हो सकती है जो उन महिलाओं की है जो पाक ऑक्यूपाइड jammu kashmir या पाकिस्तान से इन्फिल्ट्रेट करके भारत में आए। उनका कहना है कि इन्फिल्ट्रेट करके jammu kashmir में, मैं कहता हूं कि वो इन्फिल्ट्रेट करके भारत में आए और उनके जो पति थे जिनसे उन्होंने शादी की वो मोस्टली क्या सारे मिलिटेंट या आतंकवादी थे। आतंकवादियों से विवाह करके वो भारत में आए और भारत में आने के बाद भारत में वो शांतिपूर्वक रह रहे थे। उनके जो हस्बैंड्स हैं उनकी पुलिस ने या, या सिक्योरिटी फोर्सेस ने उनको समाप्त कर दिया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने समाप्त कर दिया का मतलब ये हो गया कि वो ये कहना चाहते हैं कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने उनको खत्म कर दिया। इसकी वजह से अब जब 370 उड़ा दिया गया है, आर्टिकल 35 कैपिटल ए उड़ा दिया गया है और प्रेसिडेंशियल ऑर्डर 1954 उड़ा दिया गया है, तो उनके पास अब भारत की नागरिकता नहीं है, इसलिए वो स्टेटलेस हो गए हैं और भारत सरकार उस पर नहीं सोच रही। ये उनके स्टेटलेस होने का कारण 370 का जाना, 35 कैपिटल ए का जाना और प्रेसिडेंशियल ऑर्डर का जाना। ये प्रेसिडेंशियल ऑर्डर से इनका क्या मतलब है मैं आपको बताता हूं। प्रेसिडेंशियल ऑर्डर 1954 पास हुआ। पहले थोड़ा सा उसका बैकग्राउंड समझना चाहिए। बैकग्राउंड ये है कि आर्टिकल 370 बनाया गया, उसमें ये कहा गया कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया पूरा का पूरा jammu kashmir में स्वतः लागू नहीं होगा क्योंकि परिस्थितियां वहां पर ठीक नहीं है। जैसे जैसे परिस्थितियां ठीक होंगी वैसे वैसे कॉन्स्टिट्यूशन को वहां लागू किया जाएगा। इस विषय पर, अ, 100 के लगभग ऑर्डिनेंसेस जारी हुए। उन 100 ऑर्डिनेंसेस में विभिन्न आर्टिकल्स वहां लागू करवाए गए। हम ये कहें कि 450 में से लगभग 350 आर्टिकल 5 अगस्त 2009 से पहले वहां लागू करवाए जा चुके थे। लेकिन 370 ने ये कहा था कि constitution of India will, will come in enforcement in the state of jammu kashmir with the concurrence और consultation, uh, depend on the subject matter, with the, uh, government of Jammu and Kashmir. तो और with the exception and modification, exception modification के नाम पर आर्टिकल सेवन, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल सेवन है, आर्टिकल सेवन में संशोधन कर दिया गया। जो लोग पाकिस्तान गए या पाकिस्तान पहुंच गए वो लोग अगर भारत वापस आना चाहते हैं तो आर्टिकल सेवन के तहत वो वापस आते हैं। आर्टिकल सेवन ये अनुमति देता है, ये कहता है as per the citizenship as per the citizenship act, citizenship act कहता है कि एक कमीशन होगा भारत में, उस कमीशन के सामने इन लोगों को प्रेजेंट होना पड़ेगा। उसके सामने प्रेजेंट होने के बाद जब वो कमीशन सेटिस्फाई हो जाएगा कि ये लोग भारत में स्थायी रूप से निवास करना चाहते हैं या स्थायी निवासी हैं या कोई कारण इनका ऐसा है जो इनोसेंट हैं ये लोग, तो फिर वो कमीशन इनको अस्थायी निवास प्रमाण पत्र देगा और फिर बाद में लंबे समय तक रहने के बाद उनको स्थायी निवास प्रमाण पत्र देगा। मैं आपको याद दिला दूं कि कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट में वो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट जो अभी पास किया, जिसके वजह से इतना सारा हंगामा देश में हुआ, उसमें ये व्यवस्था की गई थी कि उनको कमीशन के सामने प्रेजेंट होने के बजाय जो लोग छह वर्ष से ज्यादा समय से रह रहे हैं और वो नॉन मुस्लिम्स हैं, क्योंकि भाषा क्योंकि रिलीजन आधार पर पाकिस्तान बनाया गया, जो नॉन मुस्लिम्स हैं वो यहाँ पर अगर आ गए हैं तो उनको हम सिटीजनशिप देते हैं। अब ये जो महिलाएं जिनकी बात की जा रही है, एक तो आर्टिकल सेवन में संशोधन है जो jammu kashmir में, आर्टिकल सेवन फिर से मैं समझा देता हूँ, आर्टिकल सेवन के तहत जो लोग jammu kashmir या पाकिस्तान चले गए और वो वापस आना चाहते हैं तो उनको एक कमीशन के सामने प्रेजेंट होना पड़ता है। लेकिन आर्टिकल सेवन में एक एक्सेप्शन रखा गया कि अगर jammu kashmir में अगर jammu kashmir में ये लोग आते हैं, jammu kashmir सरकार इस बात को बताएगी, jammu kashmir सरकार इस बात को बताएगी कि वो वहां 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 वो आ सकते हैं या नहीं आ सकते। jammu kashmir सरकार उनको परमिट कर देगी और jammu kashmir सरकार जब उनको परमिट कर देगी तो उनके रेजिडेंस के आधार पर, यानी कि उनकी डोमिसाइल के आधार पर, उनकी डोमिसाइल के आधार पर हम सब जानते हैं कि आर्टिकल six, article seven, article eight, article five domicile की भी पॉलिसी बनाता है कि वो आ गए, आने की अनुमति दे दी, फिर डोमिसाइल के आधार पर उनको सिटीजनशिप मिलेगी। हम हम ये jammu kashmir में उल्टा हिसाब है, बाकी देश में पहले व्यक्ति सिटीजनशिप लेता है, बाद में डोमिसाइल लेता है, और आर्टिकल सेवन में जो संशोधन किया गया उसके तहत jammu kashmir में पहले वो डोमिसाइल लेगा और फिर डोमिसाइल के आधार पर, पर वो सिटीजनशिप लेगा। ऐसी व्यवस्था jammu kashmir ने की थी, यानी कि प्रेसिडेंशियल ऑर्डर नाइनटीन फिफ्टी फोर ने की थी। प्रेसिडेंशियल ऑर्डर नाइनटीन फिफ्टी फोर उड़ा दिया गया और प्रेसिडेंशियल ऑर्डर नाइनटीन फिफ्टी फोर जब उड़ाया गया ये पांच अगस्त दो हज़ार उन्नीस को, तो इस प्रेसिडेंशियल ऑर्डर के उड़ाने की वजह से, इस प्रेसिडेंशियल ऑर्डर के उड़ाने की वजह से ये सारी गतिविधियां इस प्रकार की हो गई कि पूरी की पूरी व्यवस्था जो jammu kashmir सरकार ने बनाकर रखी थी, jammu kashmir सरकार ने उल्टा सीधा जो व्यवस्था बनाकर रखी थी, वो सारी की सारी व्यवस्था भंग हो गई। और चूंकि वो सारी व्यवस्था भंग हो गई, इसलिए वहां पर जो लोग आए थे इस प्रकार से अब आर्टिकल 7 का लाभ वो नहीं ले सकते। और चूंकि वो आर्टिकल 7 का लाभ नहीं ले सकते तो फिर अभी क्या, अब कैसे वो चले, ये एक बड़ी समस्या सामने आई। और इस
का समाधान करने के लिए 2010 में, मैं अभी अभी तो ये बड़ी समस्या आ गई है, तो ये द वायर जैसे या एनडीटीवी और ये बहुत सारे लोग ये आवाज़ उठा रहे हैं कि ये स्टेटलेस हो गए और 370 जो आपने ख़त्म कर दिया, प्रेसिडेंशियल ऑर्डर ख़त्म कर दिया, उनसे ये सैकड़ों लोगों को समस्याएं होने लगी, उनको वो दर्द नहीं दिख रहा है। जो लाखों jammu kashmir में लोग आए पार्टीशन के समय पर, उनको आज तक सिटीजनशिप भी नहीं, उनको आज तक डोमिसाइल नहीं दिया गया। भारत सरकार ने सिटीजनशिप दे दी लेकिन डोमिसाइल उनको प्रोवाइड नहीं किया गया। इन समस्याओं का समाधान क्या हो, इसके लिए 2010 में उमर अब्दुल्ला सरकार जिस समय बैठी थी कांग्रेस के सहयोग से, उस सरकार ने एक पॉलिसी बनाई। मैं आपको बताता हूं कि ये कैसी कैसी पॉलिसी बनाते रहे हैं। उस सरकार ने एक पॉलिसी बनाई, नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस की सरकार ने, और उन्होंने कहा कि जो लोग jammu kashmir ट्रेनिंग के लिए गए थे, पाक ऑक्यूपाइड jammu kashmir में ट्रेनिंग के लिए गए थे और हमारे निवासी हैं, उन लोगों को हम वापस ले लेंगे, उनको यहां सेफली आने के लिए हम रास्ता देंगे। उन्होंने अपनी पार्लियामेंट में कहा कि हमने ये पॉलिसी बनाई है, ऐसे लोग वापस आ सकते हैं, उनका अगर हृदय परिवर्तन हो गया। अब हृदय परिवर्तन हो गया तो ये कौन तय करेगा, कैसे तय होगा? ऐसा कोई व्यवस्था नहीं है कि ये जिससे ये मालूम पड़े कि उनका हृदय परिवर्तन हो गया। इन्होंने कहा 1 जनवरी 1989 से लेकर 31 दिसंबर 2009 तक जो लोग वहां गए थे वो सब वापस आ सकते हैं। अब देखिए, ये जो वहां गए थे वो वापस आ सकते हैं। भारत सरकार जो पार्टीशन के समय वापस आना चाहिए वो अगर वापस हिंदू आ गए हैं तो इनको सबको समस्या है कि वो कैसे वापस आ गए। लेकिन ये जो मिलिटेंट या जो आतंकवादी की ट्रेनिंग लेने के लिए पाक-, पाकिस्तान गए थे उनको वापस लाने की ये व्यवस्था करते हैं। पॉलिसी के अंदर वाघा, अटारी, सलामाबाद, चकान, दबाग और इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर व्यवस्था की गई कि आप इस रास्ते से यहां पर आ सकते हैं, जबकि नेपाल का रूट इस पॉलिसी में नहीं है। बहुत बड़ी आबादी, चूंकि वहां कम्युनिस्ट शासन लंबे समय से चलता चला आ रहा है और कम्युनिस्टों का शासन चल रहा है, तो वो भी कुछ उसी प्रकार के होते हैं। तो नेपाल रूट खुला हुआ था क्योंकि नेपाल और हमारे बीच में वीजे की जरूरत नहीं पड़ती है, तो उन्होंने पाकिस्तानी वीजा से वो नेपाल आए और नेपाल के रास्ते से हिंदुस्तान घुस आए और हिंदुस्तान में घुसने के बाद वो jammu kashmir पहुंच गए। अब इनका कहना है, ये है इन सभी का कि ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन को ये होना चाहिए कि ये ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन के पास इनकी लिस्टिंग होगी, भारत सरकार ने कहा इनको चिन्हित करिए, ये करिए, वो करिए, और इनको हम नागरिकता कैसे दे दें। तो वहां एक बड़ा मूवमेंट ये लोग चला रहे हैं कि ये जो प्रेसिडेंशियल ऑर्डर 1954 खत्म हो गया, इसकी वजह से लोग स्टेटलेस हो गए, अब इनको नागरिकता दीजिए। क्यों? क्योंकि ये मिलिटेंट के साथ आए थे, क्योंकि ये मिलिटेंट थे, क्योंकि ये पाकिस्तान से मिलिटेंसी या, या आतंकवादी ट्रेनिंग लेकर आए थे, पाकिस्तानी आतंकवादी थे जो भारत में घुस आए थे। इनको आप यहां पर सिटीजनशिप दे दिए, उन्होंने यहां पर भारत, यहां भारत में घुसने के बाद विवाह कर लिया, तो विवाह कर लिया, बच्चे कर लिए, अब इनको ये समस्या हो जाएगी, वापस कैसे जाएंगे, और भारत सरकार ने बॉर्डर सीज कर दिए हैं, इन लोगों को बड़ी समस्या होने वाली है। भारत सरकार लगातार ये कहती आ रही है कि ऐसे लोगों को चिन्हित करो, इनको डिप्यूट करो इनके देशों में। लेकिन हमारे देश में ये एक नए नए तरह के ये जो गढ़े जाते हैं और नए नए तरह की बातें गढ़ी जाती हैं, उन बातों के तहत ये एक बड़ी समस्या हमारे देश में आई जो कि ये लोग उठा रहे हैं, कम्युनिस्टों के और जो एंटी नेशनल एक्टिविटी करने वाले लोग हैं या एंटी स्टैब्लिशमेंट जो मीडिया है वो ये कह रही है कि इनको भारत में नागरिकता दी जाए। भारत सरकार लगातार कहती चली आ रही है कि हम भारत में ऐसे लोगों की एंट्री स्वीकार नहीं कर सकते। इनका कहना है कि ये लोग वहां मिलिटेंसी की ट्रेनिंग लेने के लिए गए थे और अब वापस आ रहे हैं। दूसरा बात ये और कहते हैं, कहते हैं वहां पर जब वहां जो लोग रहते हैं ना पाक ऑक्यूपाइड jammu and kashmir में, वो तो भारत के नागरिक हैं टेक्निकली, लीगली वो भारत के नागरिक हैं, टेक्निकली भारत के नागरिक हैं, फैक्चुअली वो पाकिस्तान में रहते हैं क्योंकि पाक ऑक्यूपाइड jammu and kashmir पाकिस्तान ने कब्जा करके रखा। इसलिए वो अगर आ भी गए हैं, वो कोई भी हैं, अगर उन्होंने वहां का कोई एड्रेस बनवा लिया है, कुछ, कुछ आईडी बनवा लिया, वो अगर आ भी गए हैं तो आप उनको नागरिकता दीजिए। क्यों? क्योंकि वो वहां के रहने वाले हैं। मैं आपको याद दिला दूं कि आर्टिकल 370 जाने के बाद वहां ये, ये एक बड़ी भारी पॉलिसी सरकार की आई थी, क्योंकि पाक ऑक्यूपाइड jammu and kashmir में जो मेडिकल कॉलेजेस चलते थे वहां से डिग्री लाकर जो डॉक्टर्स भारत में घुस आए और वहां की डिग्री jammu and kashmir में उस समय वैलिड थी, उसको इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने साफ मना कर दिया कि इस डिग्री को हम नहीं मानेंगे और इनको हम डॉक्टर नहीं मानेंगे। तब इन्होंने बवाल किया कि भाई पाक ऑक्यूपाइड jammu and kashmir से वो मेडिकल की डिग्री लेकर आए तो आप भारत में क्यों नहीं रिकॉग्नाइज करेंगे, आईएमए क्यों नहीं रिकॉग्नाइज करेगा, jammu and kashmir सरकार तो कर रही थी पहले से। ये बहुत छोटी छोटी टेक्निकल चीजें 1947 से लेकर 2019 तक, 1947 से लेकर 2019 तक लगभग बहत्तर तिहत्तर सालों तक छोटी छोटी टेक्निकल चीजें कानूनी परिवर्तन किया गया, जिसकी वजह से ये समस्याएं बढ़ती बढ़ती और बहुत बढ़ती चली गई और आज वो हमारे लिए नासूर बनी हुई हैं और हमको सॉल्व करना मुश्किल हो रहा है। अब उनकी अगर सोल्यूशन मोदी सरकार दे रही है मोदी सरकार उनको बाहर भेजने का रास्ता दिखा रही है, मोदी सरकार उनको पकड़ पकड़ के उनका आइडेंटिफिकेशन कर रही है। और ये सब कुछ हुआ क्यों होगा? क्योंकि वो जो पीआरसी वाला चक्कर था ना, उसको खत्म करके jammu kashmir सरकार ने डोमिसाइल पॉलिसी ले आई, होम मिनिस्ट्री भारत की डोमिसाइल पॉलिसी ले आई और उसने कहा कि डोमिसाइल पॉलिसी के तहत आपको यह बताना पड़ेगा कि पहले आप भारत के नागरिक हैं, अगर आप भारत के नागरिक नहीं हैं तो फिर डोमिसाइल पॉलिसी आपके लिए नहीं है। तो भारत के नागरिक हैं, permanent resident certificate jammu kashmir में रखते हैं, सात वर्ष या दस वर्ष अलग अलग कैटेगरीज में इतने समय तक स्थायी रूप से jammu kashmir में निवास करते हैं या जॉब करते हैं या दसवीं बारहवीं की एजुकेशन आपने वहां से ली है, तो फिर आपको राइट है कि आप वहां डोमिसाइल क्लेम करते हैं। लेकिन उसके लिए सबसे पहले भारत का नागरिक होना जरूरी। तो ये जो जितना भी ड्रामा चल रहा है, जो नागरिक जो जो वहाँ पॉलिसी बनाकर ये कह रहे हैं कि उमर अब्दुल्ला सरकार तो पॉलिसी लाई थी, उस पॉलिसी का भारत सरकार इस समय उल्लंघन कर रही है, उस पॉलिसी के तहत jammu kashmir, पाक ऑक्यूपाइड jammu kashmir से जो लोग आए थे उनको भारत में स्थान दिया जा रहा था, उनको वहाँ डोमिसाइल दी जाती थी और डोमिसाइल के आधार पर वो सिटीजनशिप क्लेम कर देते थे। देखिए, सिटीजनशिप होने के होना पहली बात है, यानी कि भारत का सिटीजन हुए बगैर कोई भारत का डोमिसाइल नहीं हो सकता। इन्होंने क्या किया कि पहले डोमिसाइल देंगे और डोमिसाइल के आधार पर सिटीजनशिप देंगे। कमाल है कि वो आप पाकिस्तान से लोगों को बुला लीजिए, बुलाकर अपने यहाँ डोमिसाइल दे दीजिए और डोमिसाइल या परमानेंट रेजिडेंट सर्टिफिकेट दे दीजिए, पीआरसी दे दीजिए और पीआरसी के आधार पर क्लेम कर दीजिए कि हम भारत के सिटीजन हैं। ये चल रहा था 2019 से पहले। अब उन सभी मामलों में बहुत बड़ा खटमंडल पड़ चुका है, इसलिए वो कुछ हो नहीं सकता। मैं समझता हूं कि मोदी सरकार स्टेप बाय स्टेप अंदर से खोज खोज कर चीजें ला रही है जो भारत के लिए समस्याएं हमेशा से बड़ी हुई थी। Thank you very much.